हेलो दोस्तो दे अल्टीमेट चैनल में आपका स्वागत है हमारे डॉग वर्सिस डॉग की सीरीज में आज हम बात करेंगे गोल्डेन रिट्रीवर वर्सिस लाबरादॉर रिट्रीवर के बारे में तो Golden Retriever vs Labrador Retriever के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को History and Origin Golden Retriever को 19 सेंचुरी के दौरान स्कॉटलेंड में ब्रीट किया गया था इन्हें as a gun dog ब्रीट किया गया था ताकि जब hunter, duck और turkey जैसे birds का शिकार करे तो ये उन्हें retrieve कर सके इसलिए इनका नाम Golden Retriever पड़ा Labrador को Origin Canada से है इन्हें fishermen को help करने के लिए ब्रीट किया गया था ताकि जब fishermen कोई भी मचली पकड़े तो Labrador पानी में तैर के उन्हें ले कर आए इसलिए इनके पैरों की उंगलिया जालीदार होती है ताकि ये उन्हें तैरने में help कर सके Golden Retriever और Labrador one of the best family dogs है ये first time dog owners के लिए भी बहुत अच्चे होते है ये dog लगबग हर तरह की family के साथ रह सकते है अगर आपके घर में छोटे बच्चे भी है तो भी इनसे आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये छोटे बच्चों के साथ बहुत ही caring होते है Height Golden Retriever की Height 22 से लेके 24 inches तक होती है और Labrador की Height 21 से लेके 23 inches तक होती है Weight Golden Retriever का Weight 30 से लेके 34 inches तक होता है और Labrador का Weight 25 inches से लेके 32 inches तक होता है Life Span Golden Retriever का Average Life Span 10 से लेके 12 साल तक के बीच होता है और Labrador का Average Life Span 10 से लेके 14 साल तक के बीच होता है Overbeating की वज़े से Labrador को Health Problems भी होने लगी है इसी वज़े से आजकल उनकी lifespan भी कम हो गई है Price Golden Retriever की Price 18,000 से लेके 26,000 तक के बीच होती है और Labrador की 10,000 से लेके 15,000 तक के बीच होती है Adaptability Labrador लगबग हर weather में रह सकता है अगर उन्हें बच्पन से ही उस weather condition में रखा जाए तो लेकिन Golden Retriever को उनके लंबे coat के कारण जादा गरम और humid weather में ना रखा जाए ये दोनों डॉग बहुती playful और active होते हैं इसलिए इन्हें medium size या फिर बड़े size के घर में रखना चीए अगर आप इन्हें छोटे size के घर में रख रहे हैं तो इन्हें दिन में कम से कम दो बार walk के लिए जरूर लेकर जाए वर्ल्ड most smartest dog की ranking में Golden Retriever number 4 पर है और Labrador number 6 पर ये दोनों डॉग बहुती intelligent होते हैं और इन्हें easily train किया जा सकता है ये दोनों डॉग हर किसी के साथ बहुती friendly होते हैं इसलिए इन्हें बच्पत से ही socialize करना आपके लिए बहुत easy हो सकता है ये दोनों बहुती active dogs होते हैं इसलिए इन्हें हर रोज कम से कम आदा गंटा physical exercise जरूर कराएं Grooming Golden Retriever को जादा grooming की जरूरत होती है क्योंकि इनका double eight coat होता है और इनका coat बहुती long होता है Labrador को उत्ती ज्यादा grooming की जरूरत नहीं होती क्योंकि इनका short coat होता है Shading and coat color Labrador के बाल Shading Season के दोरान जड़ते हैं लेकिन golden retriever के लंबा coat होने के कारण उनके बाल समय समय पर जड़ते हैं Labrador सिर्फ तीन coat color में पाय जाता है वो है black, brown और yellow Golden retriever gold के कई shade में पाय जाता है जैसे light gold, dark gold, golden और cream color तो दोस्तों ये था आज का मारा एपिसोड golden retriever versus Labrador retriever के बारे में और popular dog versus dog वीडियो देखने के लिए subscribe करे हमारे चैनल को like करे, share करे और comment करे इस वीडियो पे Thank you